Hello friends, friends science by Galib sir में आपका मोस्ट वेलकम है। यहाँ पे हम लोग Class 7 का जो 13 चैप्टर है wastewater story, उससे रिलेटेड फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग 30 टॉप MCQ क्वेश्चन करने जा रहे हैं जो पूरे चैप्टर को कवर करेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं और एक एक क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब नहीं किए तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो पहला क्वेश्चन है friends, what is waste water? Waste water होता क्या है? ऑप्शन दिया गया है water use for drinking, clean water for rivers, water contaminated with impurities, fresh water from wells. तो wastewater का मतलब ये होता है जिसमें बहुत सारा इम्प्योरिटीज हो उसी को तो हम लोग wastewater बोलते हैं। तो क्या हो जाएगा? वाटर कॉन्टेमिनेटेड विथ इम्प्योरिटीज, ऐसा वाटर जिसमें बहुत सारा इम्प्योरिटीज हो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? wastewater बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है which of the following is an example of waste water? Waste water का कौन सा यहाँ पे एग्जाम्पल है? ऑप्शन है water from a lake, water used in washing cloth, bottles, mineral water, rain water. तो सिंपल क्वेश्चन है, वाटर जो हम लोग वॉशिंग क्लॉथ में ना, कपड़ा खींचने में, नहाने में, इस सब में जो वेस्ट करते हैं वही तो wastewater है। अगला क्वेश्चन है which of the following is a common pollutant found in waste water? Waste water में जो सबसे कॉमन जो है गंदगी वो कौन सा है आपको बताना है। ऑप्शन है ऑक्सीजन, सॉइल, सोप और रॉक्स। तो कौन हो जाएगा? सी ऑप्शन हो जाएगा सोप। सोप बोलिए तब या डिटर्जेंट बोलिए तब, तो नहाते हैं तो सोप हो गया, और कपड़ा भी साफ करते हैं तो वहाँ पे भी डिटर्जेंट होता है जो पानी के साथ साथ वो नाली उली में जाता है और सारे पानी को क्या करता है, पॉल्यूट कर देता है। अगला क्वेश्चन है the process of removing contaminants from waste water is called. अब wastewater से जो हम लोग गंदगी मिलाए हैं उसको, उसको जब निकालते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? ऑप्शन है filtration, distillation, purification, sewage treatment. तो क्या हो जाएगा? Sewage treatment. Sewage treatment का मतलब हो गया नाली, जो नाली का जो पानी होता है उसमें बहुत सारा गंदगी होता है, मिट्टी भी होता है, घर का वेस्ट मटेरियल भी होता है, बहुत सारा चीज़ होता है, प्लास्टिक भी होता है ना। उसको एक सिस्टम से हम लोग गुजारते हैं और एक एक चीज़ को उसमें क्या करते हैं हम लोग फिल्टर करते हैं। अगला क्वेश्चन है the large network of pipes that carry waste water is called. जो बड़ा सा नेटवर्क होता है जो wastewater को ढोता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? नाला बोलते हैं, और उसी को इंग्लिश में हम लोग क्या बोलेंगे? सुएज सिस्टम बोलेंगे। तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे? सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है which of the following organism help in decomposition of organic matter in waste water. Waste water हो या कहीं पे भी हो, अगर डिकम्पोजिशन हो रहा है ऑर्गेनिक मैटर का तो उसके लिए जिम्मेदार कौन है? ऑप्शन है फंगी, बैक्टीरिया, अलगी और अर्थवॉर्म्स। तो कौन हो जाएगा? बैक्टीरिया। बैक्टीरिया डिकम्पोजर का काम करता है।
अगला क्वेश्चन है the first step in the waste water treatment process is. First step क्या होता है wastewater treatment प्रोसेस में? ऑप्शन है सेडिमेंटेशन, एरेशन, फिल्ट्रेशन, स्क्रीनिंग। तो क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन हो जाएगा स्क्रीनिंग। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, स्क्रीनिंग करते हैं। जो बड़ा बड़ा जो उसमें प्लास्टिक है ये सब जो है उसको क्या करते हैं, फिल्टर करते हैं पहले। अगला क्वेश्चन है which gas is commonly produced during the decomposition of sludge in waste water treatment. तो wastewater treatment में, ठीक है, जो मेनली प्रोड्यूस होता है कौन सा गैस होता है? ऑप्शन है A oxygen, carbon dioxide, methane और नाइट्रोजन। तो कौन ऑप्शन हो जाएगा? मीथेन। मीथेन देखिए बहुत कॉमन गैस है, ये नाला वाला में ये सब जो गैस निकलता है वो कौन होता है? मीथेन होता है। अगला क्वेश्चन है what is the sludge in the context of waste water treatment. Option है solid waste that settle at the bottom of the tanks, liquid part of waste water, water vapour, clean water. तो देखिए स्लज का मतलब होता है जो नाली का पानी है, जो wastewater है, नीचे जो सॉलिड के फॉर्म में जो नीचे सेटल कर जाता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, सॉलिड वेस्ट। ठीक है, तो ये जैसे बालू हो गया, मिट्टी हो गया, ये सबको हम लोग क्या बोलेंगे, सॉलिड वेस्ट बोलेंगे। या और भी मटेरियल होता है जो नीचे जाके बैठ जाता है। तो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है which of the following is a consequence of releasing untreated waste water into rivers. अगर आप wastewater को रिवर में भेजते हैं तो उसका क्या रिजल्ट होगा? ऑप्शन है it improves water quality, it helps aquatic animal, it cause water pollution, it cleans the environment. तो क्या होगा, ये वाटर पॉल्यूशन को बढ़ावा देगा, ये वाटर पॉल्यूशन करेगा। अगला क्वेश्चन है what is the main purpose of waste water treatment. Waste water treatment का मेन पर्पस क्या होता है? ऑप्शन है to make waste water fit for reuse, to produce methane gas, to increase pollution, to remove oxygen. तो ऑप्शन से ही समझ गए होंगे। हम लोग क्या करेंगे भाई, wastewater को फिर से इस्तेमाल करें, इसके लिए हम लोग wastewater treatment करते हैं। अगला क्वेश्चन है which type of waste water comes from industries. Option है domestic waste water, sewage, industrial effluent और डी है स्टॉर्म वाटर। तो जो इंडस्ट्री से जो wastewater होता है वो किस तरह का होता है, क्वेश्चन पूछ रहा है। तो वो क्या होता है, इंडस्ट्रियल इफ्लुएंट होता है। मतलब इसमें बहुत सारा केमिकल होता है, इस वेस्ट में बहुत सारा केमिकल होता है जो बहुत ही हानिकारक होता है एनवायरनमेंट के लिए, और ये नदी में जब जाते हैं तो उसको भी बहुत डैमेज करते हैं, एक्वेटिक लाइफ को भी बहुत डैमेज करते हैं। अगला क्वेश्चन है what is the process of removing suspended solid from waste water by gravity called. तो जो सस्पेंडेड पार्टिकल्स होते हैं, सॉलिड जो पार्टिकल्स जो होते हैं जो घुलते नहीं हैं wastewater में, उसको हम लोग कैसे फिल्टर करते हैं ग्रेविटी के द्वारा, उसको हम लोग क्या बोलते हैं?
तो ऑप्शन है फिल्ट्रेशन, क्लोरिनेशन, सेडिमेंटेशन और डी ऑप्शन है इवोपरेशन। तो उसको क्या बोलेंगे, बचपन से हम लोग पढ़ते आ रहे हैं, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, सेडिमेंटेशन बोलेंगे। तो देखिए सेडिमेंटेशन क्या होता है, जैसे बालू और पानी को घोले, बालू का वो नीचे बैठ जाता है, इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे, सेडिमेंटेशन बोलेंगे, ठीक है। तो सॉलिड पार्टिकल जो होता है वो नीचे जाके बैठ जाता है अगर वो घुलता नहीं है तो, और इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलेंगे, सेडिमेंटेशन बोलेंगे। अगला क्वेश्चन है treated waste water that is released back into river is called. जो वाटर को हम लोग फ्रेश कर चुके हैं, रीयूज के लिए बना चुके हैं, वापस जब उसको रिवर में हम लोग भेजते हैं तो उस वाटर को हम लोग क्या बोलते हैं। तो ऑप्शन दिया गया है sludge, effluent, sewage, contaminated water. तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इफ्लुएंट बोलते हैं, ठीक है। तो जब हम wastewater को ट्रीट करके उसको अच्छा वाटर बना देंगे, प्योर वाटर बना देंगे, शुद्ध वाटर बना देंगे, तो फिर वापस जब उसको रिवर में डालेंगे, भेजेंगे, तो उसको उस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलेंगे, इफ्लुएंट बोलेंगे। अगला क्वेश्चन है which harmful gas is release from untreated waste water that contains organic matter. अगर किसी में ऑर्गेनिक मैटर है, ठीक है, wastewater में, तो उससे जो गैस निकलता है वो कौन सा गैस होता है। ऑप्शन दिया है oxygen, methane, carbon dioxide, sulphur dioxide. तो कौन गैस होता है, मीथेन। तो याद रखिएगा wastewater से मतलब नाली वाली से जो गैस निकलता है वो क्या होता है, मीथेन। अगला क्वेश्चन है why should we conserve water and reduce waste water. हमें पानी को क्यों कंजर्व करना चाहिए और wastewater को कम से कम करना चाहिए। ऑप्शन है to reduce the cost of water treatment, to increase water pollution, to use more energy, to waste natural resource. तो कौन ऑप्शन हो जाएगा। तो देखिए जो वाटर को ट्रीटमेंट जो कर रहे हैं, वाटर को जो हम लोग प्योर कर रहे हैं, फ्रेश कर रहे हैं, उसमें बहुत सारा पैसा खर्च होता है, तो उसको कम करने के लिए हम लोगों को वाटर को कंजर्व करना चाहिए, ठीक है। और वाटर जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रिसोर्स है, इसलिए हमें वाटर को सेव करना चाहिए और wastewater को कम से कम करना चाहिए। तो ये ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है the process of adding chlorine to disinfectant waste water is called. जब क्लोरीन को हम गंदे वाले पानी में रखते हैं तो उस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, तो सिंपल क्वेश्चन है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, क्लोरिनेशन बोलेंगे। अगला क्वेश्चन है what is biogas primary composed of. Biogas किससे बने होते हैं। ऑप्शन है ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, मीथेन और नाइट्रोजन। तो इसमें सबसे ज़्यादा कौन होता है, मीथेन होता है। तो 18 का सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है which of the following is a result of improper sewage disposal. Improper sewage disposal का रिजल्ट क्या होता है। ऑप्शन दिया गया है clean drinking water, ground water contamination, air pollution, soil fertility. तो क्या हो जाएगा, ग्राउंड कॉन्टेमिनेशन। ग्राउंड वाटर जो है उसमें गंदा हो जाएगा अगर आप नाले को सही से उसका, ठीक है, प्रॉपर वे में उसको डिस्पोजल नहीं करते हैं, ठीक है, तो क्या होगा, नीचे जाके वो नीचे जाएगा, ग्राउंड के नीचे चल जाएगा रिश्ते रिश्ते, और वो पानी क्या होगा, प्योर वाटर में मिक्स हो जाएगा, गंदा पानी, और उसको क्या बोलेंगे, ग्राउंड वाटर कॉन्टेमिनेशन।
अगला क्वेश्चन है which of the following method is use to purify water at home. तो होम पे, घर पे अगर हम पानी को फ्रेश कर रहे हैं, प्यूरिफाई कर रहे हैं, उसके लिए कौन सा मेथड हम लोग इस्तेमाल करते हैं? तो सिंपल सा मेथड हम लोग इस्तेमाल करते हैं क्या, बॉइलिंग। बॉइलिंग के द्वारा हम लोग क्या करते हैं, प्योर वाटर हम लोग पाते हैं, ठीक है। तो कोई भी वाटर हो उसको बॉयल कीजिएगा तो वेपराइज करेगा, इवोपरेशन होगा और उससे प्योर वाटर निकलेगा। फिर उसको हम लोग क्या करेंगे, कॉन्डेंस कर लेंगे, ठंडा कर लेंगे, प्योर वाटर हमें मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है which of the following is not a step in waste water treatment. Waste water treatment में कौन सा स्टेप नहीं होता है? ऑप्शन है स्क्रीनिंग, बॉइलिंग, सेडिमेंटेशन, एरेशन। तो देखिए स्क्रीनिंग होता है, सेडिमेंटेशन होता है, एरेशन होता है, लेकिन बॉइलिंग नहीं होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है what is grey water. Grey water क्या होता है? ऑप्शन दिया गया waste water from industrial waste, waste water from household activities like bathing and washing, waste water containing heavy metals, waste water from factories. तो देखिए घर से जो हम लोग बाथिंग और वॉशिंग करते हैं उसके द्वारा जो गंदा पानी निकलता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ग्रे वाटर बोलते हैं, क्योंकि इसका कलर क्या होता है, ग्रे होता है। अगला क्वेश्चन है which of the following is use to kill harmful micro organism in water during treatment. तो वाटर का जब ट्रीटमेंट करते हैं, उसको साफ करते हैं, तो कौन सा केमिकल उसमें डालते हैं उसको माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करने के लिए? ऑप्शन है chlorine, nitrogen, carbon dioxide, oxygen. तो क्या होगा, क्लोरीन। तो पानी को फ्रेश करने के लिए हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं, क्लोरीन का इस्तेमाल करते हैं। क्लोरीन जो होता है एक अच्छा ब्लीचिंग एजेंट होता है। अगला क्वेश्चन है which process involves adding air to water to remove bad smell. ठीक है, एयर को हम लोग वाटर में मिलाते हैं ताकि उसका बैड स्मेल समाप्त हो जाए। इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, तो इस प्रोसेस को हम लोग एरेनेशन बोलते हैं। Wastewater treatment में हम लोग स्क्रीनिंग क्यों करते हैं? ऑप्शन है to remove large solid object like stick and plastic, to add oxygen to water, to add chemical for disinfection, to purify the water completely. तो देखिए सबसे पहले हम लोग स्क्रीनिंग करते हैं, मतलब जो उसमें मोटा मोटा पदार्थ है, जो सब्सटेंस है, प्लास्टिक है, जो जो उसमें लपटाया हुआ है उसको पहले निकालना, और इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे, स्क्रीनिंग बोलेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, तो यहाँ पे कौन ऑप्शन हो जाएगा, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है the untreated waste water from homes, industries and other place is referred to as. जो wastewater निकलता है घरों से, इंडस्ट्री से और दूसरे जगह से, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, नाले के पानी बोलते हैं, सुएज बोलते हैं। तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है which method can be use to recharge ground water using treated waste water. Waste water का इस्तेमाल करके हम लोग ग्राउंड वाटर को कैसे फुलफिल कर सकते हैं, ग्राउंड वाटर को कैसे बढ़ा सकते हैं। ऑप्शन है landfills, rain water harvesting, irrigation, chlorination.
तो यहाँ पे कौन ऑप्शन हो जाएगा? इरिगेशन। तो इरिगेशन के माध्यम से अगर wastewater wastewater है तो उसको खेत में पटा दीजिए, तो वहाँ से क्या होगा, इरिगेशन भी हो जाएगा और उसके सारे जो पानी जो होगा वो फिर धीरे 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 नीचे रिसेगा और फिर ग्राउंड वाटर में चल जाएगा। और इस तरह जो ग्राउंड वाटर है उसको हम लोग ट्रीट कर सकते हैं, उसका लेवल को बढ़ा सकते हैं बाय यूजिंग wastewater. तो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, the water that can be use safely for drinking after treatment is known as. कौन सा वाटर का हम लोग इस्तेमाल करते हैं जब उसको पूरा ट्रीट कर देते हैं, पूरा उसका ट्रीटमेंट हो जाता है, जब उसका पूरा प्यूरिफिकेशन हो जाता है। तो ऑप्शन है treated effluent, drinking water, potable water, ground water. तो उस वाटर को हम लोग क्या बोलेंगे, तो उसको हम लोग पोर्टेबल वाटर बोलते हैं। ठीक है, तो वाटर का जब हम ट्रीटमेंट करते हैं पीने के लिए तो उस वाटर को हम लोग क्या बोलते हैं, पोर्टेबल वाटर बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, why should we avoid throwing cooking oil down the drain. Drain से हम लोग कुकिंग ऑयल फेंकने से हमें क्यों बचना चाहिए? ऑप्शन है, it dissolve easily in water, it can block pipes and sewage system, it helps clean the pipes, it improve the sewage system. तो देखिए होता क्या है, जब भी आप ऑयली सब्सटेंस को, ठीक है, जब नाले के अंदर भेजते हैं तो उससे क्या होता है, पाइप के द्वारा भेजते हैं तो उससे बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। ये क्या करता है, पाइप्स को क्या करता है, ब्लॉक कर देता है, जो सुवेज सिस्टम है वो ब्लॉक हो जाता है। तो अगला क्वेश्चन है, last question, what can household do to reduce waste water generation. Waste water को जनरेट करने के लिए हाउस होल्ड को क्या रिड्यूस करना चाहिए? ऑप्शन है, use more water in daily activities, install water saving device, let the tap run while washing dishes, flush the toilet multiple times. तो क्या करना चाहिए, तो ये तो करना ही नहीं होगा, एकदम सिंपल है। ठीक है, तो क्या करना चाहिए, ठीक है, इंस्टॉल वाटर सेविंग डिवाइस, ऐसे डिवाइस रखना चाहिए जिससे पानी जो है सेव हो सके। ठीक है, और कम से कम पानी इस्तेमाल करना चाहिए। ठीक है, आई होप वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में। जय हिंद फ्रेंड्स।